हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 29 अगस्त 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। 29 अगस्त को हम लोग मनाते हैं राष्ट्रीय खेल दिवस। राष्ट्रीय खेल दिवस हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर मनाया जाता है। आज ही के दिन भारत के राष्ट्रपति खेल रत्न प्रदान करते हैं। मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को इलाहाबाद में हुआ था। मेजर ध्यानचंद ने भारत को 1928, 1932 तथा 1936 के ओलंपिक में हॉकी के लिए स्वर्ण पदक दिलाया था। बात की जाए ध्यानचंद जी की तो इन्होंने 400 से अधिक गोल किए हैं तथा वर्ष 1936 के ओलंपिक के बाद हिटलर ने इन्हें डिनर का आमंत्रण दिया था। वर्ष 1956 में ध्यानचंद जी को पद्म विभूषण दिया गया तथा इन्हें भारत रत्न देने की मांग भी उठती रही है। चलिए अब देखते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हाल ही में संस्कृति मंत्रालय ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सात नए सर्किलों की घोषणा की है। इन सात सर्किलों में से कौन सा सर्किल उप सर्किल से पूर्ण विकसित सर्किल बनाया गया है? तो हाल ही में संस्कृति मंत्रालय ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सात नए सर्किलों की घोषणा की है। इनमें से एक उप सर्किल को पूर्ण सर्किल विकसित किया गया है, वो है आपका हम्पी सर्किल। बात की जाए इन सात नए सर्किलों की तो इनमें एमपी का जबलपुर, तमिलनाडु का त्रिची, यूपी के मेरठ तथा झांसी, कर्नाटक का हम्पी, पश्चिम बंगाल का रायगंज तथा गुजरात का राजकोट शामिल है। संस्कृति व पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह ने ट्वीट कर कर इस बात की जानकारी दी है। इस नए सर्किल के तहत पुरातत्व स्मारकों के पंजीकरण की प्रक्रिया तेज व सुविधाजनक होगी। बात की जाए इससे पहले की तो इससे पहले भारत में कुल 29 सर्किल थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किसे दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में जाकिर खान दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं। जाकिर खान पूर्व निगम पार्षद भी हैं। साथ में कवलाजीत सिंह तथा नैन्सी बारला को सदस्य भी नियुक्त किया गया है। बात की जाए दिल्ली की तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल तथा उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। बात की जाए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की तो यह एक सांविधिक निकाय है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग जब किसी मामले की जांच करता है तो उसके पास दीवानी अदालत के अधिकार होते हैं। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग में एक अध्यक्ष तथा पांच सदस्य होते हैं।
राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के पहले अध्यक्ष मोहम्मद सरदार अली खान थे तथा वर्तमान अध्यक्ष सैयद गयूरुल हसन रिजवी हैं। वर्तमान में अल्पसंख्यक मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में किस तेज गेंदबाज ने टेस्ट मैच में 600 विकेट पूरे किए हैं तथा ऐसा करने वाले विश्व के इकलौते तेज गेंदबाज बने हैं? तो हाल ही में इंग्लैंड के तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट पूरे किए हैं। ये 600 विकेट इन्होंने मात्र एक सौ छप्पन टेस्ट मैच में पूरे किए हैं। इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ 600वां विकेट लिया है। अभी तक 600 से ज़्यादा विकेट लेने में केवल स्पिनर आगे थे। मुरलीधरन जो कि श्रीलंका की तरफ से खेलते थे, उन्होंने 800 विकेट लिए हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न ने 708, जबकि भारत के अनिल कुंबले ने 619 विकेट ले रखे हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में उड़ान 4.0 योजना के तहत कितने नए हवाई मार्गों को उड्डयन मंत्रालय द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है? तो हाल ही में उड़ान योजना के तहत उड़ान का यह चौथा चरण है और इसके तहत 78 नए मार्गों को मंजूरी प्रदान की गई है। बात की जाए उड़ान की तो इसे कहते हैं उड़े देश का आम नागरिक। अब नई 4.0 योजना के तहत सीमावर्ती तथा पहाड़ी क्षेत्रों में उड्डयन को बढ़ावा दिया जाएगा। उड़ान योजना के तहत अब तक कुल सात सौ छियासठ रूटों को मान्यता दी गई है। उड़ान योजना की शुरुआत वर्ष 2016 में हुई थी, जबकि 2017 से इसका आवागमन शुरू हुआ था। इस योजना के तहत मात्र पच्चीस सौ रुपये में 500 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय की जाती है। उड़ान योजना के तहत पहली जो उड़ान थी वो दिल्ली से कोलकाता के बीच उड़ी गई थी। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, इनमें से किस राज्य सरकार के शिक्षा निदेशालय ने स्वस्थ शरीर स्वस्थ दिमाग कार्यक्रम शुरू किया है? तो हाल ही में दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय ने स्वस्थ शरीर स्वस्थ दिमाग कार्यक्रम शुरू किया है, जिसे हेल्दी बॉडी और हेल्दी माइंड नाम से जाना जा रहा है। इसके तहत यूट्यूब पर प्रत्येक बुधवार को एक वीडियो जारी किया जाएगा, जिसके तहत छात्रों को मानसिक तनाव से दूर रहने की बात कही जाएगी। बूट कैंप की शुरुआत 10 जून 2020 को हुई थी, जिसका अंतिम चरण 26 अगस्त 2020 को हुआ है। इस कार्यक्रम के तहत कुल 14 बैच बनाए गए हैं, जिनमें 32 से 25 छात्र शामिल हैं। बात की जाए दिल्ली की तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल तथा उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। वर्तमान में दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, हाल ही में हाल ही में ए आर लक्ष्मण का निधन हो गया है। ये थे सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश, प्रसिद्ध बांसुरी वादक, सोलर सेल प्रणाली पर शोध करने वाले वैज्ञानिक। तो हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश ए आर लक्ष्मण का निधन हो गया है। अभी दो दिन पहले ही उनकी पत्नी मीनाक्षी आची का निधन हुआ था। इसके दो दिन बाद ही दिल का दौरा पड़ने से पूर्व न्यायाधीश ए आर लक्ष्मण का निधन हो गया है। ए आर लक्ष्मण का जन्म 22 मार्च 1942 को हुआ था। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, हाल ही में किस गेंदबाज ने टी ट्वेंटी में 500 विकेट लेकर इतिहास रच दिया है? तो हाल ही में वेस्टइंडीज टीम के खिलाड़ी ड्वेन ब्रावो ने टी ट्वेंटी में 500 विकेट लेकर इतिहास रच दिया है। ड्वेन ब्रावो वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर हैं तथा वर्तमान में सीपीएल यानी कैरेबियाई प्रीमियर लीग में उन्होंने 500वां विकेट लिया है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वे 15 से ज़्यादा टीमों के लिए खेल चुके हैं। बात की जाए दूसरे नंबर पर तो दूसरे नंबर पर श्रीलंका के लसिथ मलिंगा हैं, जिन्होंने टी ट्वेंटी में 390 विकेट लिए हैं। ड्वेन ब्रावो टी ट्वेंटी में 300 विकेट लेने वाले, 400 विकेट लेने वाले तथा 500 विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में पुलिकली नृत्य का आयोजन किया गया है? तो हाल ही में केरल राज्य में ओणम त्योहार के दौरान पुलिकली नृत्य का आयोजन किया गया है। पुलिकली नृत्य को बाघ नृत्य भी कहते हैं क्योंकि इसमें बाघ के जैसे वेशभूषा बनाई जाती है। ओणम त्योहार केरल में मनाया जाता है जो कि 10 दिन तक चलने वाला एक त्योहार है। यह सितंबर और अगस्त के मध्य हर प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। ओणम के पहले दिन को अथम कहा जाता है और इसी दिन फूलों की रंगोली बनाने से इसकी शुरुआत होती है। बात की जाए ओणम की तो ओणम जो है भगवान विष्णु तथा राजा महाबली के स्वागत के लिए मनाया जाता है। पुलिकली नृत्य जो है इंसान की बहादुरी व चंचलता का प्रतीक होता है तथा वर्ष सोलह दो हज़ार सोलह से इसमें महिलाएं भी भाग ले रही हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ग्लोबल टाइम्स के सर्वे के अनुसार भारत की मोदी सरकार से कितने फीसदी चीनी नागरिक खुश हैं? तो हाल ही में चीनी अखबार ग्लोबल टाइम्स का एक सर्वे हुआ था जिसमें बताया गया है कि भारत की मोदी सरकार से 50 फीसदी चीनी नागरिक खुश हैं। हाल ही में लद्दाख तनाव के बाद यह सर्वेक्षण आया है। हालांकि इस सर्वेक्षण के अनुसार 70% भारत को चीनी विरोधी बताया गया है, जबकि 30% लोग मानते हैं कि जल्द ही भारत और चीन के बीच के हालात सुधरेंगे।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला और अंतिम प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मामला एस सी एस टी श्रेणी के उपवर्गीय से संबंधित है जिसे सर्वोच्च न्यायालय में पुनर्याचिका के लिए जरूरी बताया गया है? तो हाल ही में ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश मामला पुनर् पुनर्विचार के लिए सर्वोच्च न्यायालय में भेजे जाने की बात की गई है। ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश 2004 का एक फैसला था जिसमें किसी भी प्रकार के आरक्षण के तहत आरक्षण को नहीं दिए जाने की बात की गई थी। हाल ही में ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश फैसले को सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार के लिए भेजा गया है। 28 अगस्त 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था, हाल ही में किसने टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज की उपलब्धि हासिल की है? तो इसका सही उत्तर है आपका जेम्स एंडरसन ने। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन था आपका कि आईएनएस विराट को भारत ने कब सेवामुक्त किया था? तो आईएनएस विराट को भारत ने वर्ष 2017 में सेवामुक्त किया था। सही उत्तर देने वालों में शामिल हैं आपके वैभव श्रीवास्तव, सोनाली मौर्य, विजय लोको पायलट, मानवेंद्र सिंह, भगवान सिंह, रण विजय, गोलू कुशवाहा, सानू महाराज तथा अजय सोनी। सभी को बहुत बहुत बधाई। 29 अगस्त 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान के द्वारा किया गया था? अल बरूनी, अल मसूदी, अल अहमदी, इब्न खुरदाद वेह। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने।